Hi everyone, कैसे हो आप सभी लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। मैं हूं Rahul Jaiswal एंड स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर हमारे यूट्यूब चैनल JR Tutorials में। फ्रेंड्स, आज अगेन आपके सामने एक मोस्ट इंपॉर्टेंट मैथ्स का Lecture video लेकर आ गया हूं, जिसमें हम पढ़ने वाले हमारे 7th standard के लिए मैथ्स सब्जेक्ट का जो चैप्टर नंबर 9 हमारा चल रहा है, जिसका नाम है Direct Proportion and Inverse Proportion। आज दोस्तों हम इस चैप्टर का Lecture नंबर 5 देखने वाले हैं। तो आज का जो टॉपिक हमें पढ़ना है, डायरेक्टली हम बात करेंगे उसकी, जो है पार्टनरशिप। तो इसके पहले आपने देखा कि क्या होता है Direct Proportion एंड उसके हेल्प से हमने कुछ एग्जाम्पल्स हमने सॉल्व किए थे, सॉल्व एग्जाम्पल, प्रैक्टिस सेट भी सॉल्व किया। Inverse Proportion क्या होता है वो भी, इनडायरेक्ट प्रोपोर्शन क्या होता है वो हमने प्रीवियस लेक्चर्स में देखा था। अगर आपने वो प्रीवियस वीडियोस नहीं देखे तो आप जाके हमारे वीडियो सेक्शन में, प्लेलिस्ट सेक्शन में आप मिल जाएगा आपको, आप देख सकते हो। आज का जो टॉपिक है दोस्तों पार्टनरशिप, बहुत ही बेहतरीन टॉपिक है पार्टनरशिप। अगर इसकी मैं बात करूं दोस्तों, कभी भी आप अगर सोचते हो, जैसे कि बहुत सारे ऐसे लाइक स्टार्टअप्स होते हैं जिसको हम लोग बोलते हैं बिजनेस स्टार्ट करना, एंटरप्रेन्योरशिप हो गया, बहुत सारी चीज़ हम लोग कुछ बिजनेस अगर चलो स्टार्ट कर रहे हैं कुछ भी चीज़, तो क्या होता है कि हम लोग कभी-कभी पार्टनरशिप में स्टार्ट करते हैं। आपने ये वर्ड सुना होगा पार्टनरशिप। तो आ, कोई इंसान होता है कि उसको अगर कोई बिजनेस स्टार्ट करना होता है तो वो बोलता है कि चल आ, कोई उसका फ्रेंड हो या फिर कोई भी पर्सन हो, उसके बाद बोलता है कि चलो हम दोनों मिलके एक बिजनेस को स्टार्ट करते हैं, आप अपना कुछ शेयर दो, आप मैं अपना कुछ शेयर दूंगा, हम दोनों आपस में कंट्रीब्यूट करके फंड्स कलेक्ट करके हम जो है बिजनेस को स्टार्ट करेंगे। तो इस तरह से पार्टनरशिप होता है। अब ये जो पार्टनरशिप होता है दोस्तों, अलग-अलग तरीके से किया जाता है। दोस्तों अगर मैं बात करूं तो पार्टनरशिप जो होता है वो शेयर के ऊपर डिपेंड करता है और कौन कितना अमाउंट उसमें भर रहा है उसके ऊपर भी डिपेंड करता है। तो उसी के बेस पे, अब बेसिक मीनिंग तो मैंने आपको बता दिया कि पार्टनरशिप क्या होता है, लेकिन उसी के बेस पे दोस्तों यहाँ पे मैं आपको बताने वाला हूँ एक ऐसा चीज, जैसे कि सॉल्ड एग्जांपल्स यहाँ पे आपके इसमें दिया हुआ है, तो मैं आपको सॉल्ड एग्जांपल कराऊंगा जिससे आपको क्लियर हो जाएगा कि किस तरह से पार्टनरशिप का वैल्यू जो है वो निकाला जाता है और कितना शेयर्स किसी को मिलता है उसके हिसाब से निकाला जाता है। तो एक क्वेश्चन हमें दिया हुआ है यहाँ पे एग्जाम्पल्स में, आप देख सकते हो पेज नंबर 56 पे, ठीक है ना, 66 पे आप देख सकते हो, जो कि है आपका पार्टनरशिप का जो टॉपिक है। क्लियर कट यहाँ पे बोल के रखा है कि Jhelum and Atharva invested 2100 and 2800, यानी कि उसने 2100 रुपया और 2800 रुपया यहाँ पे इन्वेस्ट किया। मतलब दो इंसान है, एक झेलम है एक अथर्वा है, एक ने 2100 रुपया इन्वेस्ट किया और दूसरे ने 2800 इन्वेस्ट किया है एंड उन्होंने एक बिजनेस को स्टार्ट किया and they made a profit of 3500 rupees, यानी कि उसने 3500 रुपए का प्रॉफिट भी उसने कमा लिया। मतलब दोनों इंसान ने बिजनेस स्टार्ट किया एंड उनके वजह से यहाँ पे उन्होंने प्रॉफिट को कमा लिया, ठीक है। अब प्रॉफिट कमाने के बाद उसमें यह पूछा है कि how should it be share, यानी कि 3500 रुपए जो प्रॉफिट आया अब दोनों लोग आपस में कैसे बांटेंगे, क्योंकि ये लोग फिफ्टी फिफ्टी परसेंट के तो पार्टनर है नहीं पहली बात तो, क्योंकि एक ने थोड़ा कम पैसा इन्वेस्ट किया है 2100 और दूसरे ने यहाँ पे 2800 किया है, मतलब कम ज्यादा इन्वेस्ट किया है। तो जिसने कम इन्वेस्टमेंट किया होगा उसको प्रॉफिट जो होगा वो भी कम देना पड़ेगा एंड जिसने ज्यादा इन्वेस्टमेंट किया होगा उसको प्रॉफिट भी ज्यादा मिलना चाहिए। तो इस प्रकार जो है 3500 रुपया जो आया है उसको हम लोग कैसे शेयर करेंगे, यहां पे ऐसा क्वेश्चन हमें पूछा है, ठीक है। तो बहुत ही इजी सवाल है, इसका सवाल का जवाब हम देंगे आपको। तो सबसे पहले मैं आपको लिख देता हूं, हेडिंग डाल लेते हैं हम लोग, that is example number 1। Okay, बहुत ही सिंपल सरल सा एग्जांपल है। सबसे पहली बात यह है कि हम लोग को प्रोपोर्शन निकालना पड़ेगा कि कितना उन्होंने इन्वेस्ट किया था, ठीक है। तो let's find out ठीक है, हम लोग सबसे पहले निकालेंगे let's find out the proportion, proportion of investment. जो भी उन्होंने इन्वेस्टमेंट किया उसका प्रपोर्शन क्या होगा वो हम लोग पहले सबसे पहले कैलकुलेट कर लेते हैं, ठीक है ना। इन्वेस्टमेंट जो भी रहेगा उनका वो हम लोग निकाल लेते हैं। क्या है इन्वेस्टमेंट, सबसे पहले आपने देखोगे कि झेलम जो था उसने इक्कीस सौ रुपया इन्वेस्ट किया और प्रपोर्शन मतलब क्या होता है, रेशियो होता है। तो और दूसरे वाले ने कितना अट्ठाईस सौ रुपया इन्वेस्ट किया, तो हम लोग निकाल सकते हैं twenty one hundred upon twenty eight hundred. इससे हम लोग को क्या मिलेगा, एक रेशियो मिलेगा, एक प्रपोर्शन मिलेगा। क्लियर है। अब यहाँ पे आप इसको सॉल्व कर लो, देखो क्या आता है। तो आप देखोगे zero zero cut, seven three twenty one हो जाएगा, सेवन फोर ट्वेंटी एट, यानी कि थ्री बाय फोर। तो इसको हम लोग ऐसे भी लिख सकते हैं थ्री रेशियो फोर, यानी कि दोनों का जो इन्वेस्टमेंट का जो रेशियो है वो थ्री रेशियो फोर है, करेक्ट है। अब यहाँ पे हम लोग एक चीज कंसिडर करते हैं कि झेलम जो था उसने थर्ड हिस्सा एंड जो दूसरा था जिसका नाम है यहाँ पे अथर्व, उसने यहाँ पे फोर्थ हिस्सा, मतलब टोटल सेवन हिस्से में से तीसरा हिस्सा, थर्ड हिस्सा जो है वो झेलम ने कंट्रीब्यूट किया रहेगा एंड फोर्थ हिस्सा जो है वो अथर्व ने किया रहेगा। तो हम लोग एक चीज लिखेंगे कि लेट द प्रॉफिट, या फिर आप बोल सकते हैं कि जो भी उनको इन्वेस्टमेंट उन्होंने किया है, तो हम लोग बोल सकते हैं कि जो टोटल इन्वेस्टमेंट था वो कितना हो जाएगा, हम लोग मान सकते हैं इसका अगर मैं मांगूंगा एक्स तो ये हो जाएगा लेट द प्रॉफिट और इन्वेस्टमेंट का जो भी शेयर्स रहेगा वो कैसे मैनेज कर लेंगे हम लोग, हम लोग जो कि हो जाएगा थ्री एक्स एंड ये हो जाएगा फोर एक्स, ठीक है। तो ये हो गया थ्री एक्स, ये हो गया फोर एक्स। क्यों लिया, क्योंकि इसका थ्री जो एक्स क्या हो सकता है, एक्स कुछ भी हो सकता है, ठीक है ना। तो एक्स मुझे पता नहीं है, एक्स ही मुझे निकालना है, लेकिन तीसरा हिस्सा झेलम का था वो पता है, फोर्थ हिस्सा जो मेरा अथर्व का था वो मुझे पता है, तो ये दोनों मैं डाल दूंगा यहाँ पे, तो थ्री एक्स और फोर एक्स हो गया। अब मुझे पता है ये थ्री एक्स और फोर एक्स कितना है, यहाँ पे टोटल मिला के कितने हो गए, सेवन एक्स हो गए। तो ये सेवन एक्स और ये किसके बराबर रहेगा, जितना उन्होंने क्या किया है, एक तरीके से इन्वेस्टमेंट किया है, तो आप जितना उनको प्रॉफिट हुआ है, ठीक है ना। तो सेवन एक्स हो गया और प्रॉफिट कितना आ रहा है, थर्टी फाइव हंड्रेड। क्लियर कट यहाँ पे बोल के रखा है कि जो प्रॉफिट दिया हुआ है यहाँ पे थर्टी फाइव हंड्रेड का प्रॉफिट यहाँ पे मेंशन किया हुआ है। तो seven x is equal to thirty five hundred हो गया, तो हम लोग एक्स का वैल्यू यहाँ से निकाल सकते हैं, कितना हो जाएगा thirty five hundred divide by seven, जो कि आपको आ जाएगा, यहाँ पे मैं सॉल्व करता हूँ इसके लिए, तो एक्स का वैल्यू कितना आ जाएगा सेवन फाइव थर्टी फाइव, यानी कि x is equal to five hundred आ गया, ठीक है, x is equal to five hundred rupees आ गया। तो x जो मिला वो मेरा क्या है, प्रॉफिट का एक रेशियो का परसेंटेज दिया हुआ, यानी कि x के हिसाब से हमारा 500 आ गया। लेकिन हमें पता है कि जो झेलम होगा उसने 3x कंट्रीब्यूशन किया, यानी कि प्रॉफिट होगा। तो झेलम का अगर मैं निकालू, ठीक है ना, झेलम का कितना था, उसने कितना किया रहेगा, 3x किया रहेगा। तो 3x मतलब कितना हो जाएगा दोस्तों, 3 मल्टीप्लाई बाय x का वैल्यू हमने निकाल लिया जो कि है 500, तो 3 multiply by 500 that is nothing but 1500 rupees, यानी कि झेलम को प्रॉफिट 1500 मिलेगा। एंड जो दूसरा वाला है जिसका नाम है अथर्व, ठीक है ना, अथर्व जो रहेगा उसका कितना है, फोर एक्स है, तो फोर एक्स यानी कि फोर मल्टीप्लाई बाय फाइव हंड्रेड जो कि हो जाएगा दो हजार, ठीक है ना, टू थाउजेंड रुपीज। तो टोटल जो पैंतीस सौ रुपए का प्रॉफिट दो दोनों को आ रहा था, दैट इज 3500 का जो भी कलेक्शंस, जो प्रॉफिट उनको मिला था, उसमें ये दोनों कैसे बांटेंगे, थ्री एक्स के रेशियो में एंड फोर एक्स के रेशियो में, क्योंकि उसके हिसाब से उन्होंने इन्वेस्टमेंट भी किया था। तो थ्री एक्स इन्वेस्टमेंट किया तो थ्री एक्स प्रॉफिट मिलना चाहिए, फोर एक्स इन्वेस्टमेंट किया अथर्व ने तो उसको भी फोर एक्स का हिसाब से प्रॉफिट मिलना चाहिए। तो उसके हिसाब से झेलम को पंद्रह सौ रुपया मिलेगा पैंतीस सौ में से एंड अथर्व को दो हजार रुपया मिलेगा। क्लियर है फ्रेंड्स? तो उम्मीद करता हूं कि ये पर्टिकुलर आपको जो एग्जाम्पल था ये क्लियर हो गया होगा। और भी ऐसे बहुत सारे बेहतरीन एग्जाम्पल्स है यहाँ पे, लेकिन इसको हम लोग डिस्कस करेंगे हमारे अगले लेक्चर में, क्योंकि दोस्तों यहाँ पे ये टॉपिक तो मैंने आपको एक्सप्लेन कर दिया कि क्या होता है पार्टनरशिप, ये मैंने आपको एक्सप्लेन कर लिया, एंड किस तरह से ये वर्क करता है, एंड कोई भी लोग बिजनेस अगर स्टार्ट करते हैं, क्योंकि प्रैक्टिकल लाइफ में ये पूरा चैप्टर जो है काम आने वाला है, मैंने आपको बताया भी था, ठीक है ना। तो ये जब चीज जो है आपके यूज होने वाला है और आपको पता होना चाहिए किस तरह से लोग अगर इन्वेस्टमेंट करते हैं, या फिर आप भी किसी फ्रेंड के साथ कुछ भी स्टार्टअप करते हो छोटा मोटा, अभी तो आप बहुत छोटे हो लेकिन फ्यूचर में कभी करते हो तो आपको कैलकुलेट करने आना चाहिए कि हाँ अगर उसने इतना इन्वेस्टमेंट किया है तो उसको प्रॉफिट कितना देना है, ठीक है ना। फिफ्टी फिफ्टी अगर नहीं किया रहेगा तो, तो इसके हिसाब से आप निकाल सकते हैं। पूरी उम्मीद करता हूँ कि ये क्वेश्चन आपको समझ में आ गया होगा एंड आपको पता, पता चल गया होगा इसके वजह से कि किस तरह से हम लोग कैलकुलेट कर सकते हैं, और ये वाला एग्जाम्पल भी आपको क्लियर हो गया होगा। आने वाले कुछ एग्जाम्पल्स एंड साथ में प्रैक्टिस सेट जो है इसी के ऊपर बेस, उसको हम लोग करेंगे हमारे अगले लेक्चर में। तो आज के लिए यहीं पे मैं स्टॉप करता हूं। कैसा लगा है हमारा आज का Lecture video दोस्तों, प्लीज हमें कमेंट करके बताना है दोस्तों। और ये वीडियो अगर आपको पसंद आए, यूजफुल लगा है थोड़ा भी, तो प्लीज वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा अपने सारे फ्रेंड्स लोगों के साथ, फटाफट से शेयर करो दोस्तों। ऐसे ही बेहतरीन वीडियोस हम लोग लेकर आते रहेंगे, तो उसके लिए फटाफट से चैनल को Subscribe कर देना दोस्तों, और साथ में बेल आइकन को प्रेस कर देना ताकि जब भी हम लोग वीडियो लेकर आएंगे आप लोग को नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। ठीक है फ्रेंड्स, तो मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में। ये वीडियो देखने के लिए thank you and good bye.